Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए Quadratic Equation का थर्ड वीडियो लेके आया हूं, जिसमें आज हम लोग सीखने वाले हैं जो Discriminant formula है उसका डेविएशन सीखेंगे कि इसका डेविएशन कैसे होता है। जो श्रीधराचार्य रूल जिसका हम लोग यूज करते हैं उसका डेविएशन देखेंगे, क्योंकि किसी भी फार्मूला का डेविएशन होता है तो उसको अगर आप देख लेते हैं तो बेटर होगा आपके लिए। हो सकता है एग्जाम में आपको डिस्क्रिम ये इसका जो फार्मूला है डिस्क्रिमिनेंट उसका डेविएशन आपसे पूछ सकता है, तो इसलिए इसको भी आपको पता होना चाहिए कि ये कैसे होता है, आखिर ये फार्मूला बनता कैसे है, क्या है डिस्क्रिमिनेंट, इस सारे चीज को हम इस वीडियो में देखेंगे। और ये जो आपका बचा हुआ जो चैप्टर था आपका जो एक्सरसाइज, उसको भी हम क्या करेंगे, इस पे सॉल्व करेंगे। और इसके बाद जो नेक्स्ट आएगा आपका नेचर ऑफ रूट्स आता है, ठीक है। इसका बेसिक जो डेफिनेशन है हम इसमें बता देंगे, लेकिन क्वेश्चंस आपको एक वीडियो में पॉसिबल नहीं होगा। तो जो नेक्स्ट वीडियो आएगा आपका फोर्थ वीडियो, उसमें आपका लास्ट रहेगा, वो खत्म रहेगा। उसके बाद फिर आपका रहेगा एक और टॉपिक बचा रहेगा, वो आपका वर्ड प्रॉब्लम रहेगा, ठीक है। तो उसको भी हम देख लेंगे, लेकिन सबसे पहले तो आपका इसको सॉल्व करने आना चाहिए। अगर आपको सॉल्व करने नहीं आएगा तो आप वर्ड प्रॉब्लम्स तो बिल्कुल बनेगा ही नहीं बनेगा। बेसिक आपका बता दिया गया है। अब जो इसमें स्टैंडर्ड जो चीज है, कुछ कुछ चीज है, उसको हम लोग देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले हम लोग देखेंगे आपका इसका डेविएशन, डेविएशन कैसे होता है, तो वो सारे चीज को हम देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि ये डिस्क्रिमिनेंट होता क्या है, ठीक है। तो फॉर the quadratic equation बता रहा है कि फॉर द इक्वेशंस बता रहा है किसका, a x square plus b x plus c, ठीक है, इज इक्वल्स टू आपका जीरो जो होगा। इसी एक्सप्रेशन में द एक्सप्रेशन बता रहा है कि d b square minus four a c, और इसी को हम क्या बोलते हैं, डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं। यही डी जो है, ये डी आपका इससे रिलेटेड है, आपका यहाँ डिस्क्रिमिनेंट से आपका जो रिलेटेड होगा, यहाँ डिस्क्रिमिनेंट से ये क्या है आपका रिलेटेड है, इसी को हम डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं। डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं, कोई डिस्क्रिमिनेंट भी बोलता है, दोनों बात एक ही है, जो आपको बोलने में सुविधा हो। नेक्स्ट हम बात करेंगे, एक चीज और ध्यान में रखना है, जो roots of the x square plus b x plus c, roots बोलिए, इसी को हम क्या बोलते हैं आपका सॉल्यूशन भी बोलते हैं, ठीक है। ये सॉल्यूशन या रूट्स आपका सेम ही चीज है, ठीक है। तो ये आपका होगा a x square plus b x plus c is equals to zero के लिए बता रहा है कि यार रियल्स होता है, ठीक है ना। रियल that means कहने का मतलब है रियल नंबर होगा, ठीक है। जो रियल नंबर आप पढ़े हैं, जिसको ए बाई आपका बी के फॉर्म में या पी बाई क्यू के फॉर्म में हम लिख सकते हैं, ठीक है। व्हेन, कब, ये रियल कब होगा, तो यहां बोल रहा है कि b square minus four a c is equals to आपका क्या होगा, या तो जीरो से बड़ा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, नहीं b square minus four a c less than आपका जीरो, ठीक है, more than zero and equal to zero, ठीक है। सो नेक्स्ट हम देखते हैं आपका इसके बाद, तो ये जो नेचर है, इस नेचर को हम कब सीखेंगे, तो ये इसी के बारे में हम बात कर रहे थे। पहले हम Discriminant formula को प्रूव कर लेंगे, ठीक है, उसका डेविएशन देख लेंगे और उसके बाद हम इस चीज को आगे देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम कि Discriminant formula में है क्या आपका। तो सबसे पहले चीज जान लीजिए कि ये किसका है Discriminant formula, किसके द्वारा ये दिया गया है। चाहे ये जो है ये आपको पहले भी बताया गया है कि ये आपका श्रीधराचार्य रूल के नाम से हम जानते हैं, ठीक है। तो आपका डेविएशन किसको करना है, चलिए सबसे पहले लिख लेते हैं हम इसको a x square plus b x plus c is equals to zero. अब देखिए हम इसमें क्या करेंगे, इसको सबसे फर्स्ट जो काम होगा हम इसको करेंगे डिवाइडिंग करेंगे, डिवाइडिंग बोथ साइड, ठीक है, बोथ the sides by किसके, ए से, ठीक है। किस चीज से करेंगे, ए से करेंगे। तो सबसे पहले देखिए x square divided by a हो जाएगा प्लस बी एक्स बाई क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, plus c by a is equals to zero. ये हो गया आपका, ठीक है। डिवाइड करने पर ये हो आएगा। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे कि अब इसमें देखिए सबसे पहला काम कर क्या करिए कि ये जो डाटा लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, तो इस पार्ट को आप क्या कीजिए इक्वल के इस साइड भेजिए, ठीक है। सेकेंड चीज ये ए से ए कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ बचेगा क्या आपका x square plus b x divided by a, और प्लस जो यहाँ पर बचा हुआ है इसको हम क्या बोले, इक्वल के इस साइड भेज दीजिए, तो ये हो जाएगा माइनस सी बाई ए। अब एक चीज ध्यान रखना है कि अब यहाँ पर सेम चीज एक और स्टेप आपको उठाना है, दो स्टेप मात्र है। सबसे पहला मैं आपको एक बार ये इसमें प्रूफ करते वक्त दो चीज आपको याद रखना है। एक तो होगा कि आपका डिवाइड कर देना है ए से, और सेकेंड चीज जो होगा वो यहाँ पे क्या करना है कि ये जो लिखा हुआ है x square plus b x by a जो लिखा हुआ है, ठीक है, तो यहां पर हम क्या करते हैं कि plus b by two a का होल स्क्वायर जो है, ठीक है, ये और minus b by two a का होल स्क्वायर जो है, ठीक है, ये क्या करते हैं इसको हम और बड़ा is equals to minus c by a. सबसे पहला चीज तो ये देखिए, अगर इक्वेशन अगर आप बनाते हैं किसी इक्वेशन को, तो अगर किसी इक्वेशन के किसी एक साइड में या तो एल एच एस या आर एच एस में अगर हम बात करेंगे इन केस, तो किसी नंबर को अगर हम प्लस कर देते हैं या माइनस कर देते हैं तो उससे इक्वेशन में कोई फर्क नहीं पड़ सकता है। जैसे एग्जांपल अगर हम बात करेंगे तो जैसे लिखा हुआ है x बराबर फाइव, ठीक है, यही है कि इक्वेशन। तो अगर इसमें इस x में हम दो प्लस कर दिए और दो माइनस कर दिए, ठीक है, तो इससे कोई फर्क होगा, दो में से दो जाएगा आपका क्या होगा, जीरो होगा। तो अब बात होता है कि तो फिर हम इसको लिखेंगे क्यों, क्योंकि इसके लिखने के पीछे रीजन है, क्योंकि हमको प्रूव करना है। तो जिस चीज को प्रूव किया जाता है उसी के अकॉर्डिंग हमको क्या करता है, क्वेश्चन में वैल्यू को पुट करना पड़ता है, लेना पड़ता है, लेट करना पड़ता है। सो this reason, ठीक है, नाउ अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे अब देखिए ये चीज को हम क्या किए हैं, b square by two a, b by two a का होल स्क्वायर को प्लस किए हैं, इसी को माइनस किए हैं, दोनों को प्लस माइनस है तो सेम चीज है। That means अगर नाइन माइनस नाइन लिखा हुआ है तो जीरो होगा, अगर ए माइनस ए लिखा हुआ है तो जीरो होगा, अगर a by two minus a by two लिखा हुआ है तो जीरो होगा। तो वही चीज यहाँ जीरो, ये तो दोनों वैल्यू मिलकर जीरो दे रहा है, बट हमको इसका यूज क्या करना है कि देखिए ये जो पूरा पार्ट है, ये जो आपको दिख रहा है, इस पूरे पार्ट को हम क्या करेंगे, सेपरेट करेंगे। सेपरेट करने का मतलब ये अगर आप सेपरेट करते हैं तो यहां से एक हमको फॉर्मूला मिलता है, वो कौन सा फॉर्मूला मिलता है, ए प्लस बी का whole square. A plus B का होल स्क्वायर का वैल्यू जो आपको होता है पता होगा, ए स्क्वायर और plus b square plus two a b, ये जो होता है आपका वैल्यू होता है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि इस वैल्यू के अकॉर्डिंग अगर हम बात करेंगे तो इस पार्ट को अगर आप तोड़िएगा, ठीक है ना, सेपरेट करिएगा तो ये चीज मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ एक चीज घट रहा है, देखिए ये ए स्क्वायर का काम करेगा, ठीक है, ये जो पार्ट है आपका बी का काम करेगा, लेकिन ये जो पार्ट है टू ए बी का काम करेगा कि नहीं करेगा। तो एक चीज देखिए ये किसका वैल्यू है, तो सबसे पहले ए, ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, तो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर का हम क्या करते हैं, इसका रूट निकालते हैं, इसका भी रूट निकालते हैं, और जो वैल्यू आता है इसको हम क्या करते हैं ब्रैकेट में, तो ए का प्लस बी का होल स्क्वायर। तो उसी टाइप से यहां पर अगर हम बात करेंगे, ये टू ए बी को छोड़ दीजिए, इसको छोड़िए, ये बाद में आपको मिल जाएगा। तो आप यहां पर इसके अकॉर्डिंग अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे हमको क्या मिलेगा, एक एक्स स्क्वायर है और एक बी बाई टू ए है। तो देखिए तो x plus b by two a का अगर होल स्क्वायर अगर आप करते हैं तो मिलता क्या है, एक बार हम ये चीज को चेक कर लेते हैं, ठीक है, ये आपके लिए बेटर होगा। तो अगर चेक करते हैं आप तो देखिए यहां पे आपको क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर और प्लस बी में अगर करिएगा तो b square by four a और प्लस आपका क्या होगा टू ए बी, तो two into x into b, तो बी का वैल्यू क्या है b by two a, two से टू कैंसिल हो गया, मिला क्या हम, हमको x square plus b square by four a और प्लस आपका एक्स और बी, तो b by two a into x, b x by two a, या इस टाइप से आप बोल सकते हैं। तो देखिए यहां भी आपका बी एक्स बाई क्या मिला है, ए मिला है, ठीक है। तो यहाँ b x by two a नहीं, ये टू तो आपका कट चुका है ना, तो बी एक्स बाई ए, तो बी एक्स बाई ए देखिए यहाँ पे भी है और आपका वहां पे भी है। तो यही चीज को, तो ये जब ये पार्ट जब ये दे सकता है तो इसके जगह पर हम ये लिख सकते हैं, बस आ गया आपका, यही चीज को समझना था। अब यहां से देखिए क्या करेंगे हम कि एक्स स्क्वायर जैसे लिखा हुआ है वैसे लिख दीजिए और प्लस ये सीधे हम ये पूरे पार्ट के जगह पर जो अभी आपको प्रूव करके दिखाएं, तो ये पूरे पार्ट के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, x plus b by two a का होल स्क्वायर। कोई दिक्कत? अब ये पार्ट तो पूरा खत्म हो गया, ये जो नेक्स्ट पार्ट बचा हुआ है इसको क्या करेंगे, तो ये माइनस सी बाई ए तो पहले से है, ये माइनस उधर में जाएगा तो उधर जाएगा तो plus b by two a हो जाएगा, तो b square by four a भी इसको हम तोड़ के लिख सकते हैं, क्योंकि बी का होल स्क्वायर करेंगे तो बी स्क्वायर और टू ए का करेंगे तो फोर ए हो जाएगा। अब यहां पे हम क्या करेंगे इसको, तो देखिए ये जैसे है वैसे छोड़ दीजिए, x plus b by टू ए जो है इसको छोड़ दीजिए होल स्क्वायर को, इज इक्वल्स टू यहाँ पर क्या लिखा हुआ है माइनस सी बाई ए, तो यहाँ पर इसका एलसीएम ले लीजिए, ए और फोर ए का एलसीएम क्या हो जाएगा फोर ए, ठीक है, क्योंकि ये ए, ए, ए दोनों जगह कॉमन है तो फोर ए हो जाएगा, ए से ए कैंसिल तो फोर में मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, ए से ए कैंसिल तो फोर में सी से तो माइनस फोर सी हो जाएगा, ठीक है, फोर ए फोर ए पूरा कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ आपका बी स्क्वायर है, तो ये क्या हो जाएगा प्लस बी स्क्वायर, ठीक है। तो अब देखिए हमको यहाँ पर मिला क्या, अब हम नेक्स्ट बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पे बात करते हैं, जगह नहीं है तो यहाँ पे स्पेस है आपका, देख लेते हैं। देखिए इसको अब हम क्या लिखेंगे, x plus b by two a लिखा हुआ है, लिख दीजिए का whole square is equals to, वहां उसको क्या लिख सकते हैं b square minus four a c divided by आपका क्या हो जाएगा फोर ए हो जाएगा। अब देखिए स्क्वायर है तो स्क्वायर को क्या करिए आप कैंसिल कर दीजिए, स्क्वायर को कैंसिल करिएगा तो बराबर के उस साइड जाता है तो रूट चढ़ जाता है, इस चीज को ध्यान रखना है। स्क्वायर अगर बराबर के उस साइड जाएगा, इक्वल के उस साइड जाएगा, opposite side, then we change change in किस चीज में, रूट में, ठीक है। तो ये आपका किस चीज में हो जाएगा, रूट में हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पे देखिए रूट में चेंज हो जाएगा, तो रूट में चेंज करने के बाद अब हमको करना क्या है यहाँ पे कि यहाँ बचा क्या x by x plus b by two a बचा, और इधर क्या बचा आपका रूट अंडर आपका b square minus four a c, ठीक है, इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। और ये क्या हो जाएगा आपका फोर ए का वैल्यू जो होगा टू ए होगा, या तो इसको हम प्लस माइनस भी कह सकते हैं क्योंकि रूट है, रूट का जो वैल्यू होता है प्लस माइनस दोनों में निकलता है बाहर, ठीक है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। अब देखिए ये x वाला जो पार्ट है इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए, अभी इसको जैसे है वैसे लिख दीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ हमको x का वैल्यू चाहिए तो x को यहीं पे छोड़ दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, ये रूट अंडर जो लिखा हुआ है root under b square minus four a c छोड़ दीजिए, डिवाइडेड बाई टू ए हो गया, ये प्लस बी बाई इधर है तो इधर आएगा तो minus b by two a हो जाएगा, यानी कि अगर अब हम एलसीएम निकालेंगे तो टू ए टू ए का एलसीएम टू ए, तो यहाँ क्या बचेगा root under b square minus four a c और यहाँ माइनस आपका बी बचेगा, यानी कि सीधा सा माइनस बी, और ये रूट का वैल्यू जो होगा plus minus root b square minus four a c divided by आपका टू ए हो जाएगा। Then we can say that x is equals to minus b plus root b square minus four a c divided by two a and next value x is equals to ये माइनस बी सेम रहेगा जैसे है वैसे, उसको क्या करेंगे छोड़ देंगे माइनस बी को। अब हम इसके जगह पर प्लस था, एक बार हम माइनस भी लेंगे, root under b square minus four a c और डिवाइडेड बाई two A. तो ये दोनों वैल्यू आपका क्या हो गया, निकल गया। यही दोनों वैल्यू जो होगा ये आपका इसका क्या कहलाएगा, रूट्स कहलाएगा। इसी को हम रूट्स बोलेंगे या ये सॉल्यूशन हुआ। इसका जनरली यूज कब किया जाता था, हम लोग जब पढ़ते थे तो जिसका फैक्टर नहीं निकलता था ना तो उसको हम डिस्क्रिमिनेंट, यानी सीधे हम लोग बोलते थे फैक्टर नहीं मिल रहा है तो बोलते थे डी पे जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ आपको पता होना चाहिए कि root under b square minus four a c, और आपको पता है यहीं पे हम बोल चुके हैं कि b square minus four a c की जगह पे हम क्या लेट करेंगे, डी लेट करेंगे। तो उस कंडीशन में यहाँ जो फॉर्मूला है उसको हम क्या कह सकते हैं, फॉर्मूला जो हो जाएगा ये हो जाएगा x is equal to minus b और plus root d divided by two a, और x is equals to minus b और minus root d divided by two a. और ये जो x दिख रहा है इसको फर्स्ट जो वैल्यू होता है इसको हम अल्फा भी बोलते हैं, और ये जो सेकंड वैल्यू है इसको हम बीटा के नाम से भी जानते हैं। तो ये चीज भी याद रखिएगा क्योंकि पहला जो रूट्स होता है उसको अल्फा और दूसरा जो रूट्स होता है उसको बीटा के फॉर्म में बोलते हैं। तो कहीं कहीं पर ये आपका ऐसे मिलेगा alpha is equal to minus b और plus root d divided by आपका टू ए हो जाएगा, और बीटा इज इक्वल टू हो जाएगा माइनस बी और minus root d divided by two a. तो वहां पे नो कंफ्यूजन, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो ये आपका फॉर्मूला का डेविएशन था, इसको याद रखना है। यहाँ पे बस दो स्टेप यूज किया गया है। फर्स्ट में आपको जो बोले कि ये क्या करना है, ए से डिवाइड कर देना है, और सेकंड में ये चीज जो प्लस करते हैं और उसी चीज को हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, वो कहाँ से आता है तो उसको भी हम यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिए। अब हम बात करेंगे नेचर ऑफ रूट्स का बात करेंगे, ठीक है ना। नेचर्स क्या होता है तो उसको भी हम देख लेते हैं कि इसका नेचर क्या होता है। तो चलिए देख लेते हैं। नेचर देखने के बाद आपका क्लियर हो जाएगा कि नेचर क्या होता है, ठीक है। बहुत लोग को समझ में नहीं आता है नेचर क्या होता है, उसको हम देख लेते हैं क्योंकि वो एक इंपॉर्टेंट टर्म है। बहुत लोग को कंफ्यूजन होता है, ये इक्वेशन सॉल्व कर लेते हैं बट वहां पर नेचर में प्रॉब्लम होता है, तो उस चीज को देख लेते हैं कि उसको कैसे वो नेचर आता है, ठीक है। तो चलिए चलिए अब हम देखते हैं आपका जो बोला गया था कि डिस्क्रिमिनेंट के बारे में, ठीक है। तो यहाँ जो है सबसे पहले हम देखेंगे कि डी का वैल्यू दिया कैसे रहेगा, नेचर, ठीक है ना। सीधा सा बात करेंगे तो अब हम बात करने वाले हैं आपका nature, nature of the quadratic equation, ठीक है। Nature of the quadratic equation देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको बुक में दिया रहेगा कि d का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा आपका, सीधा सा इस फॉर्म में लिखा रहेगा या आपको ऐसे भी दिया रहेगा कि b square minus four a c, ठीक है। अगर क्या होगा, ग्रेटर देन क्या होगा, ग्रेटर देन आपका जो होगा, ठीक है, ग्रेटर देन जो होगा वो जीरो होगा, ठीक है। अगर b square minus four a c का वैल्यू जीरो से बड़ा होगा तो इसका क्या होगा, इसका जो नेचर होगा वो होगा टू डिस्टिंक्ट टू डिस्टिंक्ट बता रहा है कि आपका रूट्स होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि अगर b square minus four a c का जो वैल्यू होगा वो इक्वल टू जीरो होगा, ठीक है, तो यहां पर इसका जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, नेचर होगा, यहां पर होगा टू इक्वल रूट्स, ठीक है, टू इक्वल रूट्स आएगा, ठीक है। कैसे आएगा इसको भी हम एक्सप्लेन करेंगे। और अगर b square minus four a c का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा आपका, जीरो से क्या होगा आपका, यहां जीरो से क्या होगा बड़ा होगा, ठीक है, यहां जीरो से क्या होगा आपका छोटा होगा, ठीक है। B square minus four a c का जो वैल्यू होगा वो किससे छोटा होगा आपका, जीरो से छोटा होगा, ठीक है ना। तब वैसे कंडीशंस में इसका क्या होगा आंसर, नो रूट्स। यही इक्वेशन को याद रखना है, ये आपका वीवीआई है, ये आपका याद रहना चाहिए। ये अगर आपको नहीं याद होगा तो एग्जाम में आपको बहुत सारा प्रॉब्लम्स झेलना पड़ेगा। ये आपको b का b square यानी d का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगा। सिंपल सा अगर यहाँ हम बात करेंगे तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, d का जो वैल्यू होगा वो ग्रेटर देन जीरो होगा, d का जो वैल्यू होगा इक्वल टू जीरो होगा, और ये d का वैल्यू जो होगा लेस देन जीरो। जीरो क्या होगा आपका, d का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, जीरो से छोटा होगा, ठीक है ना। d, d का जो वैल्यू होगा यहां पर क्या होगा, जीरो से भी क्या होगा, छोटा होगा, यानी कि तो वैसे कंडीशन में हम क्या करेंगे, तो चलिए देख लेते हैं, एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल एक एक करके क्या करेंगे हम देख लेंगे। तो सबसे पहले इसका, तो इसमें सीधा सा बात है, इसका वैल्यू कहने का मतलब है कि माइनस बी और प्लस माइनस जो होगा आपका रूट डी और डिवाइडेड बाई टू ए होगा इसका। इसका अगर हम बात करेंगे तो minus b by two a होगा। इसका बात करेंगे तो सीधा सा इसका है नो रियल रूट्स, ठीक है ना, इसका रूट्स नहीं होगा, यहाँ पर इसका क्या होगा, नो रियल रूट्स, तो यही होगा। अब ये minus b by two a अगर कोई बोलेगा कैसे होगा, ठीक है, तो हम कुछ वैल्यू ले लेते हैं, ठीक है। अगर डी का वैल्यू मान लेते हैं, अगर आप ले लेते हैं फोर, ठीक है, जो कि क्या है आपका जीरो से बड़ा है, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए माइनस बी, ठीक है, और प्लस माइनस जो रूट होता है, प्लस माइनस रूट क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। एक्स का जो वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा, डिवाइडेड बाई टू ए। अब देखिए यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, माइनस बी और प्लस रूट फोर का वैल्यू क्या होगा आपका टू आएगा, तो टू और डिवाइडेड बाई टू ए हो जाएगा, तो एक वैल्यू ये हो जाएगा आपका। सेकेंड वैल्यू अगर हम बात करेंगे एक्स का अगेन, तो माइनस बी और माइनस आपका रूट, रूट नहीं, रूट का वैल्यू, रूट फोर का वैल्यू टू होगा, तो टू और टू ए, तो बस यही हो गया आपका, ये सेकंड हो गया। अगर d का वैल्यू सेकंड में अगर हम बात करेंगे, ठीक है, जो आपका क्या लिखा गया है कि इक्वल होगा, ठीक है ना, अगर d का वैल्यू आपका जीरो के बराबर होगा, ठीक है, तो जीरो के बराबर होगा तो अगर d बराबर जीरो लेंगे तो देखिए x बराबर क्या हो जाएगा, माइनस बी और प्लस माइनस आपका रूट जीरो और डिवाइडेड बाई टू ए, ठीक है, तो माइनस बी और यहाँ माइनस प्लस जो भी कहिए जीरो कहिए, और ये क्या हो जाएगा आपका डिवाइडेड बाई टू ए, ठीक है। और सेम चीज यहाँ x का वैल्यू अगेन हम बात करेंगे तो माइनस बी और minus root zero divided by two a is equals to minus b और डिवाइडेड बाई टू ए, और ये हो जाएगा आपका माइनस, यहाँ पे करेंगे तो माइनस जीरो होगा, ठीक है, तो इसका वैल्यू सीधे minus b by two a और यहाँ भी आएगा minus b by two a. So this reason we can say, ठीक है, ये क्या करेंगे, से that minus ये आपका if do d is equal to zero then we can say that बता रहा है कि आपका टू इक्वल रूट्स का जो वैल्यू होगा वो माइनस बी बाई क्या होगा, टू ए होगा, ठीक है। और यहाँ पर तो आपका जो होगा जीरो से कम, अगर इसको भी लेना चाहते हैं तो देखिए मान लेते हैं डी का वैल्यू हम ले लेते हैं माइनस फोर, ठीक है, माइनस फोर माइनस थ्री कुछ भी ले लेते हैं, तो इसका वैल्यू देखिए क्या होगा आपका x का वैल्यू माइनस बी और प्लस माइनस रूट डी तो माइनस फोर होगा, ठीक है, डिवाइडेड बाई आपका क्या होगा टू ए होगा। और आपको पता होना चाहिए कि रूट का जो वैल्यू होता है, अंडर रूट वैल्यू जो होता है, अंडर रूट जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, not in negative form, not in negative form. Negative form में क्या होता है वो नहीं होता है, ठीक है। अगर नेगेटिव फॉर्म में होगा तो वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। उसको भी हम प्रूव कर सकते हैं कि नेगेटिव फॉर्म में क्यों नहीं हो सकता है। That means अगर x का वैल्यू क्या होगा, मान लेते हैं अगर आप रखते हैं वहां इसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करेंगे तो क्या होगा, मान लेते हैं कि x का वैल्यू अगर रूट माइनस क्या होगा आपका फोर होगा, ठीक है। तो आपको पता है कि x का वैल्यू आपका क्या होगा, रूट माइनस फोर अगर होता है, रूट कैंसिल होगा तो इक्वल के साइड आएगा, तो x square x square minus क्या हो जाएगा आपका फोर होगा। तो बताइए कि कौन सा x का वैल्यू हम रखेंगे, कोई भी ऐसा वैल्यू बताइए कि जिसको हम रखने से माइनस फोर आ जाएगा, तो कभी भी ये क्या है, पॉसिबल नहीं है। सो this reason, ठीक है, इस रीजन के वजह से आपको इसको बोला जाता है कि अंडर रूट जो होता है वैल्यू वो कभी भी नेगेटिव फॉर्म में नहीं होता है, ठीक है। तो ये है आपका नेचर, तो इस चीज को भी याद रखिएगा। और इसी नेचर पे अब आपको क्वेश्चंस दिया जाएगा और वहां पे आपसे क्या पूछा जाएगा, इसका नेचर पूछा जाएगा, ठीक है। तो नेचर वाले क्वेश्चन को हम बाद में सॉल्व करेंगे। सबसे पहले जो डिस्क्रिमिनेंट बेस्ड जो फॉर्मूला है आपका, उस पे जो क्वेश्चंस है सबसे पहले उसको देख लेंगे। ऐसे इसको हम बता दिए हैं, नेक्स्ट हम इस पर सीधे डायरेक्ट वीडियो लाएंगे आपको और सीधे उस पर कुछ क्वेश्चंस जो होंगे उसको हम क्या करेंगे, प्रैक्टिस करवा देंगे, जिसके बाद ये खत्म हो जाएगा। बाकी रह गया वर्ड प्रॉब्लम, तो वर्ड प्रॉब्लम में थोड़ा प्रॉब्लम है, रिसोर्सेज का कमी है। आपको रिटर्न में क्वेश्चन लिखेंगे जितना करेंगे प्रॉब्लम्स होगा, अभी उतना आपके पास मेरे पास सुविधा है नहीं कि हम आपको उस टाइप से सुविधा दे सकें।
सो फिर भी आप कोशिश करेंगे हम कि अगर उस टाइप से मेन कुछ फार्मूला, मेन जो क्वेश्चंस होंगे वो सारे क्वेश्चंस को हम क्या करेंगे, आपको कुछ लाने का कोशिश करेंगे, क्योंकि एनसीईआरटी का क्वेश्चन तो कम से कम हम करा सकते हैं क्योंकि उसमें कम क्वेश्चंस हैं। लिखना पड़ेगा क्वेश्चंस को पहले से ही आपको बोल के सुनाना पड़ेगा, तो वैसे कंडीशन में बुक तो आपके पास अवेलेबल होगा, तो वैसे कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं, सुन के उसको देख सकते हैं और आपको क्लियरली क्या किया जाएगा, समझा दिया जाएगा, तो आप बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, अब इस पर क्वेश्चन देखते हैं, डिस्क्रिमिनेंट का क्वेश्चन कैसा आएगा। चलिए तो ये देखिए आपका 14 क्वेश्चन लेके आए हैं, जिसमें हम क्या करेंगे, इसको प्रैक्टिस करते हैं। इतना क्वेश्चन अगर आप सॉल्व कर लेते हैं तो एग्जाम में क्वेश्चन आपसे आसानी से बन जाएगा, और बाकी बच के और कुछ इससे रिलेटेड अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होगा तो ये एक, वो एक पार्टिकुलर वीडियो लाया जाएगा और उस वीडियो में आपको क्या किया जाएगा, कुछ इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड क्वेश्चन को भी आपको सॉल्व करा दिया जाएगा। तो चलिए देखिए, सबसे पहले तो बेसिक आपको कम से कम जो होता है वो पता होना चाहिए कि आपको बेसिक कम से कम डी पता होना चाहिए। कुछ क्वेश्चंस आपको नॉर्मली भी अगर दिया जाए तो वो आप बता सकें। अब ये भी नहीं है कि आपको Basic Question भी अगर आपको दिया जा रहा है वो भी आपसे नहीं बन रहा है, तब तो फिर दिक्कत है, बहुत ज़्यादा दिक्कत है, फिर फालतू का पढ़ रहे हैं, फिर छोड़िए, आराम से जो कर रहे हैं वो करिए। सो चलिए देखते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, ठीक है, सबसे पहला जो क्वेश्चन आपका दिया गया है वो है आपका x square minus four x minus one is equals to zero. सबसे बेसिक और सबसे इजी क्वेश्चन ये कॉन्सेप्ट है क्योंकि बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड पे है, ठीक है। जो x square plus b x plus c साफ पता चल रहा है कि कौन ए एक्स है, कौन बी एक्स है, कौन सी एक्स, कौन सी है, ठीक है। तो सबसे पहले बुक में आपको यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, कुछ नहीं, तो यहाँ ए ले लेते हैं, तो ए का वैल्यू क्या होगा, वन। कुछ नहीं का मतलब not zero, कुछ नहीं का मतलब वन भी होता है मल्टीप्लाई के ऊपर में, याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर माइनस फोर है, तो अगर b का वैल्यू बात करेंगे तो ये माइनस फोर होगा, not four, क्योंकि आपका जो फॉर्मूला होता है वो होता है a x square plus b x plus c होगा। तो यहाँ जो प्लस लिखा हुआ है, प्लस रहेगा तभी प्लस लेंगे, अगर यहाँ माइनस है तो इसको माइनस फोर, क्योंकि आपको यहाँ पर b का वैल्यू जो बोल रहा है तो ये देख रहे हैं माइनस में है, तो माइनस में है तो माइनस में हम लेंगे, ठीक है। c का वैल्यू जो है वो भी आपका माइनस में है, ठीक है, तो उसको भी हम माइनस क्या लेंगे, वन लेंगे, ठीक है। इतना इक्वल टू जीरो रहता है। तो चलिए अब हमको सबसे पहले यहाँ पर सबसे पहला काम क्या करेंगे कि d निकालेंगे। d is equal to b square minus आपका क्या होगा, फोर ए सी, तो फोर ए सी, तो अब d लिखे हुए हैं तो d के जगह पर आपका d तो d है, ठीक है, निकालना है हमको b, तो b square, तो b के जगह पर क्या है, माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे और माइनस आपका जो है फोर, तो फोर तो उस फॉर्मूला से है, ए सी, ए का वैल्यू वन और सी का वैल्यू जो है आपका वो भी आपका माइनस वन है। एक साथ दो सिंबल अगर हम देते हैं, एक साथ दो सिंबल अगर देते हैं आप, तो वहां पे आपको ब्रैकेट देना जरूरी है। अब देखिए फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक है, प्लस में माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये माइनस माइनस यहाँ भी प्लस हो जाएगा और फोर वन जा फोर, तो ये सिक्सटीन और फोर कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी हो जाएगा। अब हमको निकालना है सबसे पहले अल्फा, ठीक है ना, एक्स ना बोल के हम अल्फा बोलिए, ठीक है ना। तो अल्फा का पहला जो वैल्यू होगा माइनस बी और प्लस रूट डी और डिवाइडेड बाई टू ए। तो यहाँ पर आप कर दीजिए माइनस बी, तो माइनस बी के जगह पर क्या करेंगे हम, आपका देख रहे हैं माइनस बी, तो माइनस बी है तो माइनस तो यहाँ फॉर्मूला में है, ठीक है ना, और माइनस बी का वैल्यू क्या है, माइनस फोर है, तो ऐसे लिखेंगे, ये नहीं कि डायरेक्ट आप उठा के यहाँ पे फोर पुट कर दीजिएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे आपका प्लस रूट डी, तो प्लस रूट डी, रूट का वैल्यू कितना है ट्वेंटी डिवाइडेड बाई टू ए, तो ए का वैल्यू कितना है आपका, देख रहे हैं ए का वैल्यू वन है, तो ए का वैल्यू वन, तो ये आपका माइनस माइनस प्लस फोर हो जाएगा और प्लस यहाँ रूट ट्वेंटी, रूट ट्वेंटी को हम क्या लिखेंगे, रूट ट्वेंटी को रूट फाइव इंटू फोर लिख सकते हैं, टू बाहर आएगा, यानी कि यहाँ पर बचेगा क्या, टू रूट आपका फाइव होगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे डिवाइडेड बाई आपका टू है, तो टू हो जाएगा, यानी कि यहाँ ऊपर में क्या हो जाएगा, फोर यहाँ है, टू यहाँ है, तो टू कॉमन ले लेंगे, तो आपका बचेगा क्या यहाँ पे देखिए टू प्लस आपका बचेगा रूट फाइव डिवाइडेड बाई आपका कितना बचेगा टू, टू से टू कैंसिल, यानी कि टू प्लस रूट फाइव, ये आपका फर्स्ट वैल्यू हो गया। नेक्स्ट हम बात करेंगे बीटा, तो बीटा का अगर हम बात करेंगे तो बीटा देखिए कैसे निकलेगा, तो बीटा में भी वही माइनस बी और यहाँ माइनस रूट डी होगा डिवाइडेड बाई टू ए, तो यहाँ देखिए माइनस बी, तो माइनस में यहाँ माइनस फोर और प्लस माइनस यहाँ माइनस है रूट डी, तो रूट डी यानी कि रूट ट्वेंटी और डिवाइडेड बाई आपका क्या होगा टू ए। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ माइनस ये प्लस फोर हो जाएगा, अभी सेम चीज बताए हैं, ठीक है। यहाँ पर जो होगा माइनस टू रूट आपका क्या हो जाएगा, टू हो जाइए फाइव हो जाएगा, minus two root five divided by two, क्योंकि ए का वैल्यू वन है तो एक ही चीज को बार बार क्यों लिखे, आप क्लियर समझ जाइए। टू कॉमन ले लेंगे तो यहाँ भी टू माइनस आपका रूट फाइव हो जाएगा और डिवाइडेड बाई टू ए, यानी कि टू से टू कैंसिल, यानी कि टू माइनस रूट फाइव। तो सेकेंड जो वैल्यू होगा, सेकेंड जो जीरो होगा वो आपका कितना हो जाएगा, टू माइनस रूट फाइव और टू प्लस रूट फाइव, तो ये आपका हो गया। अब देखिए एक चीज ध्यान रखिए, अब यही फॉर्मूला को आपको यूज करना है, अब इसको बार बार आपको नहीं लिखा जाएगा, अब आप इसको डायरेक्ट हम लोग यूज करेंगे क्योंकि बार बार लिखने में आपका टाइम कोलैप्स होगा, ठीक है। सीधे इसके जगह पर ये यूज करेंगे और सेकंड फार्मूला ये यूज करेंगे, तो आप डायरेक्ट अब सीधे यूज करते जाएंगे। इस चीज को आप देखिएगा डायरेक्ट अप्लाई करेंगे, डी का सिर्फ वैल्यू निकालेंगे और उसके बाद इसको डायरेक्ट अप्लाई करेंगे। तो चलिए देखते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन आपका, देखते हैं कि सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या है, ठीक है। सिक्सटीन एक्स स्क्वायर इक्वल के उस साइड अगर कोई वैल्यू दिया हुआ है तो उसको x square plus b x plus c के फॉर्म में अरेंज करेंगे, यानी जो ट्वेंटी फोर एक्स बराबर के इस साइड आएगा इक्वल के तो माइनस ट्वेंटी फोर एक्स और ये जो प्लस वन है माइनस वन हो जाएगा इज इक्वल्स टू जीरो। सबसे पहला डी का काम, तो डी बराबर b square minus four a c. सबसे पहला स्टेप में आप क्या करिएगा, अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप ए का वैल्यू लिखिए क्या होगा, बी का वैल्यू लिखिए क्या होगा, सी का वैल्यू होगा। जैसे ए का वैल्यू यहाँ सिक्सटीन है, बी का वैल्यू माइनस ट्वेंटी फोर है, सी का वैल्यू आपका माइनस वन है, तो आपको लिखना पड़ेगा। अगर कंफ्यूजन नहीं है, अगर आप डायरेक्ट देख रहे हैं तो घर पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, नॉट इन एग्जाम। अगर इन केस घर पे अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उस फॉर्म में आप क्या करिएगा, डायरेक्ट यूज करिएगा। दैट मीन्स अब हम बात करेंगे यहाँ पे, दे देखिए बी का वैल्यू क्या है आपका माइनस ट्वेंटी फोर, तो माइनस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर करेंगे, ठीक है, और माइनस फोर ए सी, तो माइनस फोर इंटू ए, ए का वैल्यू क्या है आपका सिक्सटीन, सी का वैल्यू क्या है आपका माइनस वन।
ठीक है। अब देखिए 24 का स्क्वायर कितना होता है, तो ये होता है आपका 576 होता है, ठीक है। माइनस फोर, सिक्सटीन फोर जा आपका कितना होगा 64, लेकिन ये माइनस माइनस मिलकर प्लस, यानी कि ये, यानी कि दोनों को अगर आप सम करिएगा तो six plus four ten, seven plus six आपका कितना होगा थर्टीन, थर्टीन और वन फोर्टीन हो जाएगा, और फिर ये आपका 5 है, ठीक है, तो 5 और 1 कितना हो जाएगा 640। तो ये आपका इसका वैल्यू कितना निकला 640 निकला, तो 640 निकल गया। तो अब इसका हम वैल्यू निकालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब सेम अल्फा निकाल लिए तो अल्फा का वैल्यू क्या होगा प्लस माइनस, तो माइनस बी, तो माइनस बी, बी के जगह पर क्या है 16, डायरेक्ट लिखेंगे क्योंकि अब बार बार फॉर्मूला नहीं लिखा जाएगा। प्लस रूट डी, रूट का वैल्यू कितना है 640 divided by two A, two into A का वैल्यू 16, तो इसको लिख दीजिए। अब देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं, दिख रहा है 64 दिख रहा है, तो 64 जो है वो किसका वैल्यू है 16 इंटू फोर आप लिख सकते हैं, 64 इंटू टेन, सीधे लिखिए 64 इंटू टेन, तो माइनस सिक्सटीन और प्लस आप क्या करिए इसको 64 इंटू टेन लिख सकते हैं रूट में, 64 इंटू टेन, तो ये हो जाएगा डिवाइडेड बाई 32 नीचे में। अब यहाँ देखिए माइनस सिक्सटीन, ये 64 है तो माइनस सिक्सटीन प्लस ये 8 बाहर आ जाएगा, अंदर में रूट टेन आपका बचा रह जाएगा और ये डिवाइडेड बाई 32। अब देखिए 8 से ये भी कट रहा है, 8 से ये भी कट रहा है, तो 8 कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो ये क्या बचेगा आपका माइनस आपका बचेगा टू, एट टू जा सिक्सटीन, और यहाँ बचेगा plus root ten divided by आपका थर्टी टू, तो एट से कितना बार में फोर बार में, ठीक है। तो minus two plus root ten divided by four, यही चीज को अब बीटा में अगर हम बात करेंगे सेम ही चीज होगा आपका, माइनस टू प्लस के जगह पर माइनस हो जाएगा root ten divided by four, तो ये हो जाएगा आपका बीटा, ये हो जाएगा आपका अल्फा। तो इस टाइप से हम आगे बात करेंगे। नेक्स्ट हम थर्ड नंबर बात करेंगे, थर्ड नंबर से चलिए देखिए थर्ड नंबर में क्या है आपका, थर्ड नंबर में है आपका two x square, two x square minus two root x और plus one is equals to zero, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए आपको बताया गया था, ठीक है, अभी नहीं आपको पहले ही बताया गया है कि जो x का वैल्यू होता है वो किस चीज में होना चाहिए, रूट में नहीं होना चाहिए। ये पहले ही, ये आपका क्या होगा, इसका वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि if they exist, अगर उसका मौजूद है तभी। तो एक चीज याद रखिएगा, आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसा भी दे देता है, क्योंकि x का पावर फिर क्या हो जाएगा वन बाई टू हो जाएगा। तो ये जो वैल्यू है देख रहे हैं x root में दिया हुआ है, तो एक्स स्क्वायर रूट में नहीं होना चाहिए, x भी यहाँ रूट में नहीं होना चाहिए, रियल नंबर में आपका होना चाहिए, ठीक है, तभी होगा वैल्यू, अदरवाइज ये फिर नहीं होगा। तो ये जो होगा इसका वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करेगा, आप चेक भी करिएगा तो कोई फायदा है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको आप कैंसिल करिए, इसका वैल्यू नहीं होगा क्योंकि पहले ही आपको बता दिया गया है। ये आप अगर बेसिक उसका नहीं देखे हैं, ठीक है, पॉलिनोमियल में भी आपको पढ़ाया है, Quadratic पॉलिनोमियल में, ठीक है, वहां भी बताया गया है इसके बारे में, और आपको Quadratic Equation के बेसिक में भी आप पढ़े होंगे तो वहां भी बताया होगा, बताया गया है कि ये आपका रूट में नहीं होना चाहिए, तो ये तो होगा ही नहीं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे फोर नंबर। फोर नंबर क्या होगा, फोर्थ नंबर में आपका दिया हुआ है रूट टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, और आपका plus seven x plus five root two is equals to zero. Next देखिए सॉल्यूशन हम इसका निकालते हैं। सबसे पहले डी निकालेंगे, d equals to b square minus four a c, तो बी का वैल्यू क्या है सेवन, तो सेवन का स्क्वायर हो गया, प्लस डी स्क्वायर माइनस आपका b square minus four a c, तो माइनस फोर फॉर्मूला से ए का वैल्यू क्या है आपका रूट टू और सी का वैल्यू क्या है फाइव रूट टू, तो फाइव रूट टू लिख दिए। अब हम देखिए सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और माइनस ये रूट टू रूट टू, तो सिर्फ only two root root cancel, आपका टू टू फाइव या टेन, टेन इंटू फोर, तो ये हो जाएगा फोर्टी, यानी कि फोर्टी नाइन में से ये जाएगा तो ये कितना हो जाएगा आपका ओनली नाइन हो जाएगा। तो यहाँ पे वैल्यू ये हो गया इसका नाइन। अब हम सीधे अल्फा का वैल्यू निकालेंगे तो अल्फा बराबर माइनस बी, तो माइनस बी का वैल्यू क्या है आपका सेवन, तो यहाँ डायरेक्ट सेवन लिखेंगे, प्लस रूट डी, तो प्लस रूट डी का वैल्यू नाइन डिवाइडेड बाई आपका टू ए, तो टू ए टू ए तो टू तो फार्मूला से ए का वैल्यू कितना है आपका, देखिए यहाँ रूट टू, तो रूट टू यहाँ पे लिख देंगे, तो इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा माइनस सेवन, और ये नाइन का वैल्यू क्या हो जाएगा आपका नाइन आपका है तो उसका वैल्यू आपका plus three divided by two root आपका टू। अब सेवन में से थ्री जाएगा तो कितना हो जाएगा minus four divided by two root two, two two जा फोर हो जाएगा, रूट नीचे में यानी कि minus two by root two, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, कहीं कहीं आपको आंसर इस फॉर्म में नहीं देगा, आप आंसर मैच करिएगा तो वहां पे जो होगा यानी कि माइनस टू रूट टू, तो एक हो जाएगा आपका प्लस रूट, ये plus two by root two होगा। ठीक है, देख लेते हैं ये रूट टू से आपको ऊपर नीचे क्या करेंगे रेशनलाइज करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि नीचे में डिनोमिनेटर में जनरली हम क्या करते हैं रूट को नहीं रखते हैं, जनरली रूट को नहीं रखते हैं, तो सो उस कंडीशन में ये हो जाएगा माइनस टू रूट टू और नीचे divided by only two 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 cancel हो जाएगा। ठीक है, ये आपका रूट टू में रूट टू से तो ओनली टू, तो ये हो जाएगा आपका, और ऊपर में रूट टू से तो ये ओनली माइनस रूट टू हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ऐसे भी यहाँ टू जब लिखा हुआ है तो इस टू को हम क्या लिख सकते हैं, आपको टू को हम लिख सकते हैं आपका root two into root two, तो रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, तो डायरेक्ट भी हम लिख सकते थे। सेकंड देख लेंगे, बीटा अगर निकालना है तो बीटा भी हो जाएगा आपका माइनस सेवन और माइनस रूट नाइन, ठीक है, और डिवाइडेड बाई आपका क्या हो जाएगा टू। ठीक है, तो यहां पर क्या होगा आपका, देखिए ये माइनस सेवन है और ये माइनस थ्री हो जाएगा और डिवाइडेड बाई आपका क्या हो जाएगा टू, तो ये माइनस सेवन और माइनस थ्री आपका कितना हो जाएगा minus ten divided by two, two से फाइव बार में यानी कि माइनस फाइव, तो एक हो जाएगा माइनस फाइव हो जाएगा। ये ध्यान में रखना है। यहाँ इसलिए लिखा गया था कि इसका रूट है वो बाहर क्या होगा चेंज होके कोई फॉर्म नहीं देगा, तो इस फॉर्म में ऐसे कंडीशन में कभी कभी हम डायरेक्ट भी लेते हैं और कभी कभी देखना पड़ता है वैल्यू को। नेक्स्ट हम देख लेंगे आपका फोर नंबर हो गया, अब हम देखेंगे फाइव नंबर। फाइव नंबर में आपका क्या कह रहा है उसको देख लेते हैं। Two root three x square, two root आपका थ्री, टू रूट थ्री एक्स स्क्वायर और क्या है minus five x plus root three, minus five x plus root three is equals to zero. कोई नहीं, डी का value b square minus four a c. So हम क्या करेंगे, बी का वैल्यू क्या है आपका दिया हुआ है यहाँ पे, तो बी का वैल्यू आपका माइनस फाइव, तो माइनस फाइव का स्क्वायर और माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू टू रूट थ्री लिख दिए, सी का वैल्यू आपका ओनली रूट थ्री लिख दिए, माइनस फाइव का square twenty five minus four ये थ्री टू, देखिए यहाँ रूट थ्री में रूट थ्री से तो खाली थ्री, थ्री में टू से तो सिक्स और सिक्स में फोर से तो ट्वेंटी फोर, यानी कि ट्वेंटी फाइव माइनस फोर यानी कि वन होगा। नेक्स्ट हम अल्फा का वैल्यू बात करेंगे, अल्फा निकालेंगे तो माइनस बी, तो माइनस बी, तो बी का वैल्यू कितना है माइनस फाइव, तो माइनस फाइव और प्लस रूट डी। तो देखिए अब डायरेक्ट यहाँ पे इसको अगर इसका रूट निकाल के देखें तो डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, लेकिन आप लिखना है तो रूट वन लिख दीजिए और डिवाइडेड बाई आपका टू ए, ए का वैल्यू कितना है आपका टू रूट थ्री, तो यहाँ लिख दीजिए two root three is equals to, ये देखिए प्लस फाइव हो जाएगा और ये प्लस वन हो जाएगा divided by four root three, ये हो जाएगा six by four root three, two से थ्री बार में और टू से टू बार में। तो अब देखिए यहाँ पर थ्री बचा और टू रूट थ्री नीचे में। अब देखिए थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, root three into root three लिख सकते हैं और divided by two root three, तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल यानी कि रूट थ्री बाई टू, तो ये वैल्यू हो गया रूट थ्री बाई टू हम कह सकते हैं। ये कैलकुलेशन है, बेसिक कैलकुलेशन आपको पता होना चाहिए। अब बेसिक जोड़ घटाव भी टेंथ क्लास में चले गए, अगर आपको टेंथ क्लास में जाके जोड़ घटाव भी नहीं आ रहा है तो फिर छोड़ दीजिए पढ़ना, कोई जरूरत नहीं है, आपके बस का है नहीं, ठीक है। जिसके बस का है उसको टेंथ क्लास में आने के बाद ये बेसिक, बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनको रूट्स निकालने नहीं आता है, सारे चीज प्रॉब्लम्स हम लोग फेस करते हैं क्योंकि पढ़ाते हैं तो वहां पे देखा जाता है कि बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनको माइनस प्लस में प्रॉब्लम है, आपका रूट्स में प्रॉब्लम है, डेसिमल में दे दिया गया तो उसका आधा प्राण निकल जाता है। तो ये सब चीज से आप बचिए, ठीक है। बेसिक जो चीज है वो बेसिक चीज को आपको कॉन्सेप्ट क्लियर रखना पड़ेगा, बाकी ये सब कुछ नहीं कर रहे, ये सब हम कैलकुलेशन कर रहे हैं, ये सिंप्लीफाई कर रहे हैं क्योंकि फॉर्मूला है, फॉर्मूला पे डायरेक्ट वैल्यू पुट किया जा रहा है, ये आपका टाइम पास हो रहा है। बेसिक जो था वो बता दिया गया, फॉर्मूला भी बता दिया गया, ये आपको क्वेश्चन सिर्फ सॉल्व करके दिखाया जा रहा है पैटर्न को कि ऐसे ऐसे आ सकता है। अगर इनकेस किसी बच्चा को सीखना चाहते हैं वो लोग, नहीं हमको सीखना है, तो वैसे बच्चों के लिए ये आपके लिए काम का चीज़ है। जो आपका ब्रिलियंट बच्चा होंगे उनके लिए ये जो आपका फॉर्मूला ही बताया गया, और बाकी जो कुछ, हाँ कुछ कुछ ऐसा जो क्वेश्चंस आता है जहां पे आप डायरेक्ट फॉर्मूला पे ले जाइएगा तो वहां पे आपको प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो वैसे क्वेश्चंस बहुत कम आते हैं, और अगर इनकेस आते हैं तो आप प्रैक्टिस किए हुए रहिएगा तो आपके माइंड में वो क्वेश्चंस रहेगा कि हाँ ये क्वेश्चंस में ऐसा पैटर्न है, इसमें ये चीज को यूज करना है। ये सिर्फ Quadratic Equations का बात नहीं हो रहा है, ये हर चैप्टर का बात हो रहा है। चाहे आप ट्रिगो बनाइए या कोई भी चैप्टर्स बनाइए, अगर आप मेहनत नहीं करते हैं, अगर आपको फॉर्मूला नहीं पता है, ट्रिगो का फॉर्मूला नहीं रहेगा कैसे बनाइएगा। Quadratic Equations है, नेचर ऑफ रूट्स अगर आपको बता दिया गया, इतना एक्सप्लेन करके बता दिया गया, इतना तो बुक में भी आपको एक्सप्लेन नहीं किए हुए हैं, उसके बाद भी अगर आपसे नहीं बन रहा है तो फिर आपके बस का सीधा सा सवाल एक ही है आंसर है कि आपके बस का है नहीं, छोड़ दीजिए, ठीक है। फिर जो कर रहे हैं आप टाइम पास करते रहिए, ठीक है, क्योंकि अब टेंथ क्लास में है, अभी से भी अगर आप सिंसियर नहीं होइएगा तो आपका रिजल्ट जो होगा वो क्या हो जाएगा, आपका खराब जाएगा, ठीक है। क्योंकि अगर एक अच्छे नंबर से पास करना है, बाकी पास करने के लिए तो आप सिक्सटी परसेंट फिफ्टी परसेंट ला के भी पास कर सकते हैं, लेकिन एक अच्छा नंबर अगर अभी भी नहीं ला सकते, ये आपका सबसे फर्स्ट बोर्ड होता है, ठीक है। टेंथ जो है आपका पहला होता है, ठीक है, जहाँ पे हम लोग को मार्कशीट वगैरह सारे चीज वहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है ना। ऑनलाइन रिजल्ट आता है जहाँ पे हम लोग चेक करते हैं सारा चीज जो होता है, तो यही आपका बेसिक शुरुआत है, फर्स्ट स्टेज यही है। आफ्टर टेंथ जो होगा फिर उसके बाद आपका आगे नेक्स्ट जो है आपका दरवाजा खुलेगा, ठीक है, लेकिन सबसे पहला जो होगा वो यही है। तो चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं आपका सिक्स नंबर को, देखते हैं कि सिक्स नंबर क्या है। ऐसे ही है सारे फॉर क्वेश्चन जो है ऐसे ही बनेंगे। ब्लैक बोर्ड को पहले इरेज कर लेते हैं, उसके बाद हम देखते हैं। तो चलिए चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं आपका six number question. Six number question में क्या कह रहा है, फिर हम देखेंगे सेवन है, फिर आपका एट है, नाइन है, टेन है। और सेवन के बाद जो है आपका कुछ Standard Questions है थोड़ा मोड़ा, आप इसको ध्यान से देखिए। चलिए सिक्स नंबर में देखिए कि क्या कह रहा है आपका। सिक्स नंबर में x square plus x plus two, ये तो आसान है, x square plus x plus two is equals to zero, इसीलिए इसको यहाँ पे बना दे रहे हैं। डी बराबर b square minus four a c, सीधा सा। तो ये आपका वैल्यू क्या होगा, बी का वैल्यू आपका वन, वन का square minus four into a, तो ए का वैल्यू जो होगा वो क्या होगा आपका, देखिए ए का वैल्यू क्या है आपका वन, ठीक है, सी का वैल्यू क्या है आपका प्लस टू, तो आपका ये क्या हो जाएगा वन इंटू टू। अब ये देखिए वन का स्क्वायर वन होगा माइनस फोर टू जा एट, ये देखिए एट में से वन जाएगा आपका कितना होगा माइनस सेवन होगा, क्या होगा माइनस सेवन होगा। तो यहाँ देख रहे हैं वैल्यू किस चीज में आ गया, निगेटिव आ गया। और आपको पता होता कि d का जो वैल्यू होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, बट ये लेस देन जीरो है। सो this reason ये जो होगा इसका नो रियल रूट्स, इसका रूट्स नहीं होगा, ठीक है, इसका रूट्स नहीं होगा क्योंकि माइनस में है तो हम नहीं बना सकते। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपका सेवन नंबर। तो सेवन नंबर को देखिए, चलिए सेवन नंबर क्या कह रहा है, सेवन नंबर में है आपका क्या एक्स स्क्वायर, ये टू एक्स स्क्वायर और plus x minus a square is equals to zero. तो डी बराबर यहाँ b square minus four a c, b के जगह पर क्या है ए है, तो a square minus four a c, तो माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू क्या है आपका टू इंटू सी का वैल्यू क्या है माइनस ए स्क्वायर, ठीक है, तो माइनस ए स्क्वायर, ये इस टाइप से हम इसको क्या करेंगे लिख देंगे।
ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है, अब ए स्क्वायर हो जाएगा ये, ये माइनस फोर टू जा एट, तो माइनस माइनस ये आपका क्या होगा, प्लस नहीं होगा क्योंकि ये माइनस आपका ए स्क्वायर है, तो हाँ प्लस ही होगा क्योंकि ये होल स्क्वायर नहीं है, तो ये माइनस और यहाँ माइनस मिलके आपका क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, फोर टू जाए एट ए स्क्वायर हो जाएगा, एट ए स्क्वायर और एट ए स्क्वायर और ये मिलके आपका नाइन ए स्क्वायर हो जाएगा, बस बन गया आपका नाइन ए स्क्वायर हो गया। तो इसका रूट डी का वैल्यू आपका क्या होगा, थ्री ए आएगा। अब थ्री ए आएगा तो अल्फा का वैल्यू निकाल लीजिए, अल्फा का वैल्यू क्या होगा आपका माइनस बी, तो माइनस बी के जगह पर क्या होगा ए, और प्लस माइनस रूट डी, तो प्लस माइनस रूट डी, तो सबसे पहले हम अल्फा निकालेंगे तो रूट डी, रूट डी का वैल्यू क्या होगा nine A square divided by two A, तो ए का वैल्यू क्या है आपका टू, यानी टू इंटू टू यानी कि माइनस आपका ए और आपका क्या होगा फिर ये प्लस थ्री ए, ठीक है। इसका नाइन ए स्क्वायर का वैल्यू निकालेंगे तो आपका डिवाइडेड बाई फोर, यानी कि थ्री ए में से एक ए जाएगा तो टू ए बाई फोर हो गया आपका, थ्री ए में से ए जाएगा तो टू ए बाई फोर और टू से टू बार में यानी कि ए बाई टू, क्या होगा ए बाई टू होगा। अब बीटा का वैल्यू बात करेंगे तो बीटा भी आपका माइनस ए और प्लस माइनस, तो यहाँ सीधे आप माइनस लिखिए, ठीक है। रूट यहाँ जैसे प्लस थ्री ए था तो यहाँ माइनस थ्री ए होगा, डायरेक्ट लिखिए, कुछ कुछ शॉर्ट करते जाइए, बार बार आप एक ही चीज को लिखना नहीं है, आपके पास इतना कॉमन सेंस होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है आपका डिवाइडेड बाई आपका क्या होगा फोर ए होगा, क्योंकि नीचे दोनों में क्या होता है टू ए होता है, नीचे दोनों का जो होता है वो टू ए होता है फॉर्मूला में, तो इसीलिए सीधे यहाँ जब यहाँ फोर है तो यहाँ भी हम क्या यूज करेंगे, फोर यूज करेंगे। ये देखिए माइनस क्या हो जाएगा, ऊपर में four A divided by four, four four cancel, यानी कि आंसर माइनस ए, यानी कि एक होगा ए बाई टू और दूसरा होगा माइनस ए। नेक्स्ट हम देख लेते हैं आपका ये हो गया। अब हम देखेंगे कौन सा क्वेश्चन आपका eight number question, eight number question आपका क्या कह रहा है, एक्स स्क्वायर माइनस, देखिए एट नंबर क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको और साफ से यहाँ पे बता देते हैं। एट नंबर क्वेश्चन ध्यान से बनाने लायक है। X square minus root three plus one का होल स्क्वायर और मल्टीप्लाइड बाई आपका इसमें एक्स है और plus root three is equals to zero, x square minus root three plus one x, ये देखिए गलती से यहाँ स्क्वायर लिख दिए, चलिए प्लस रूट थ्री, ठीक है, is equals to zero. Question ठीक है, क्वेश्चन को देख लिया कीजिएगा, कभी कभी बाय लिखने में मिस्टेक हो जाता है तो उसकी वजह से आंसर में आपको प्रॉब्लम आ सकता है, तो ध्यान से लिखिएगा। कभी कभी बाय मिस्टेक इतना क्वेश्चन एक बार में लिखा जाता है तो कभी कभी आपको सिंबल में आपको कुछ प्रॉब्लम्स आ जाता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम हम लोग को देखना पड़ता है, क्वेश्चन का आंसर फिर नहीं आता है। तो चलिए यहाँ पे ठीक है, सबसे पहला काम डी, तो डी बराबर आपका B square minus four A C. तो सबसे पहले बी, बी का वैल्यू जो होगा बी स्क्वायर यानी कि माइनस रूट थ्री, ठीक है, रूट थ्री प्लस वन, ठीक है, और इसका होल स्क्वायर, तो होल स्क्वायर और प्लस माइनस यानी माइनस आपका फोर, फॉर्मूला से ए, ए का वैल्यू आपका वन और सी का वैल्यू रूट थ्री। तो ये देखिए आपका मिला क्या, ये आपका माइनस का स्क्वायर करिएगा तो माइनस यानी रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर और माइनस फोर रूट थ्री। सबसे पहला काम क्या करिए कि इसको तोड़ दीजिए। अगर इसको आप तोड़ते हैं सिंपली तो देखिए मिल क्या रहा है आपका रूट थ्री का होल स्क्वायर, इसको इसी फॉर्म में छोड़ दीजिए, प्लस वन का होल स्क्वायर छोड़ दीजिए, प्लस टू रूट थ्री होगा, इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए, चेंज मत करिए, माइनस फोर रूट थ्री जैसे लिखा हुआ है लिख दीजिए। अब देखिए यहाँ पे रूट थ्री जैसे लिखा हुआ है वैसे छोड़ दीजिए, प्लस वन जैसे लिखा हुआ है छोड़ दीजिए। ये देखिए फोर में से ये जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा, ये तो माइनस है, ये टू है, ये देखिए फोर में से टू जाएगा तो माइनस फोर रूट थ्री में से टू रूट थ्री जाएगा, तो एक्चुअल बचेगा क्या आपका two root three, two root three बचा। अब टू रूट थ्री बचा तो आप देखिए ये जो चीज था सेम चीज, ये किसका वैल्यू था, ये पूरा पार्ट अगर हम बात करेंगे, इसको अगर मिटा देते हैं तो ये पूरा पार्ट किसका वैल्यू था, इसका वैल्यू था, ठीक है, रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर। तो अगर यहाँ माइनस कर दिया जाए तो ये रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर होगा। तो यही चीज यहाँ माइनस जो आपका लिखा हुआ था फोर रूट थ्री, इसमें से ये माइनस होने के बाद जब ये आया तो A square plus B square minus two A B के जगह पर हम लिखेंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी कि रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर, ये हो गया आपका वैल्यू। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसको ध्यान रखिएगा। अब हम देखिए नेक्स्ट हम बात करेंगे किसमें, नेक्स्ट हम बात करेंगे आपका ये कौन सा क्वेश्चन है, नेक्स्ट है आपका वैल्यू लेंगे इसका, देख लेते हैं। चलिए नेक्स्ट हम वैल्यू लेंगे किस चीज का, अब हम निकालेंगे आपका अल्फा निकालेंगे। तो अल्फा का वैल्यू जो होगा वो क्या होगा आपका माइनस बी, तो माइनस बी की जगह पर क्या है आपका रूट थ्री प्लस वन और माइनस बी और प्लस माइनस आपका क्या होता है रूट डी। तो एक बार प्लस आपका लिख दीजिए रूट डी, डी का value root three minus one का होल स्क्वायर और आपका डिवाइडेड बाई टू ए। तो टू इंटू ए का वैल्यू क्या है आपका, कुछ नहीं है तो वन है, यानी कि वन। अब देखिए यहाँ पे ये माइनस है तो सिंबल अंदर का क्या हो जाएगा, ब्रैकेट के बाहर अगर माइनस रहता है तो सिंबल को हम चेंज कर देते हैं। तो सिंबल को चेंज करिएगा तो ये माइनस रूट थ्री और ये माइनस वन और यहाँ प्लस, ये देख रहे हैं ब्रैकेट के अंदर ये क्या है रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर, यानी कि रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर, यानी कि दो टाइम्स है तो एक रूट थ्री माइनस वन क्या होगा आपका रूट थ्री माइनस वन बाहर निकल गया, ठीक है। ब्रैकेट दे ना दे कोई फर्क नहीं क्योंकि यहाँ माइनस नहीं है, अगर यहाँ माइनस रहेगा तो हमको ब्रैकेट देना पड़ेगा, अगर माइनस नहीं है तो हम डायरेक्ट लिख सकते हैं।
नेक्स्ट देखिए, अब ये रूट थ्री माइनस में रूट थ्री प्लस में और नीचे में डिवाइडेड बाई टू है, तो माइनस वन माइनस वन मिलके minus two divided by two, two two cancel हो गया, यानी कि माइनस वन, यानी कि अल्फा का वैल्यू जो हो गया वो माइनस वन हो गया। अब हम बात करेंगे आपका बीटा, बीटा का वैल्यू का बात करेंगे तो बीटा निकाल लेते हैं। तो बीटा भी अगर हम निकालेंगे तो वो भी क्या आएगा आपका minus root three plus one, ठीक है, ब्रैकेट में, और माइनस है तो माइनस है तो फिर जब आप निकालिएगा जो चीज को उसको आप ब्रैकेट में रखना पड़ेगा और डिवाइडेड बाई टू होगा इंटू वन होगा, वन का कोई वैल्यू तो है नहीं। चलिए माइनस रूट थ्री और माइनस वन और minus root three plus one divided by आपका क्या होगा, टू होगा। तो ये देखिए वन से वन जाएगा जीरो, यानी कि वन में से वन जाएगा जीरो हो गया। Root three minus root three minus root three तो माइनस टू रूट थ्री और डिवाइडेड बाई आपका टू, टू से टू कैंसिल, यानी कि माइनस रूट थ्री होगा आपका आंसर। क्लियर। अब हम देखेंगे आपका ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसको आप अच्छे से ध्यान में रखिएगा क्योंकि ये वीवीआई है, ये नॉर्मली आपको नहीं बन सकता है क्योंकि यहाँ पर देख रहे हैं ना इसमें कौन सा स्टेप हुआ, ये आपको ध्यान में रखना है क्योंकि इसमें आपका ए माइनस बी का होल स्क्वायर का भी यूज हुआ है, तो इस चीज को ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपका नाइन नंबर। नाइन नंबर भी आपका आसान है, नाइन टेन आसान ही है, ठीक है, उसका बेसिक बस बता दे रहे हैं आपका। नीचे में क्या लिखा हुआ है, तो चलिए नाइन नंबर हम देख लेते हैं। नाइन में है आपका x plus one by x और इज इक्वल्स टू थ्री है। तो ये देखिए x plus one by x है, माइनस थ्री होगा is equals to zero, x नीचे में एलसीएम तो एक्स स्क्वायर और प्लस एक्स और minus three is equals to zero, ये पूरा पार्ट आपका जीरो यानी कि एक्स स्क्वायर और plus x minus three is equals to zero. अब देखिए डी का वैल्यू क्या निकालेंगे, बी स्क्वायर, तो बी की जगह पर वन का स्क्वायर माइनस फोर, तो फोर इंटू ए, तो ए का वैल्यू वन, सी का वैल्यू माइनस थ्री, तो देखिए वन हो जाएगा और प्लस फोर थ्री जा, ये क्या हो जाएगा, देखिए ये आपका वन का square b square minus four, तो माइनस फोर फॉर्मूला से ए के जगह पे वन और सी के जगह पर माइनस थ्री, तो इसको हम लिख देंगे। अब देखिए फोर थ्री जा ट्वेल्व, किस चीज में प्लस में, ट्वेल्व प्लस वन क्या हो जाएगा आपका थर्टीन हो जाएगा। तो देखिए अब यहाँ से आप वैल्यू को निकाल सकते हैं क्योंकि यहाँ से आपको आसान है, क्योंकि ये अब फॉर्म ये है, फॉर्म ये है तो इसी में हमको वैल्यू पुट करके चलना है। इक्वेशन मेरा अब ये हो गया, ऊपर से हमको कोई मतलब नहीं है, तो यहाँ से आप इसको निकाल सकते हैं। टेन नंबर क्वेश्चन हम देख लेते हैं। टेन नंबर क्वेश्चन भी आपका सेम है, वन बाई एक्स है, वन बाई एक्स है और माइनस आपका one by x minus two is equals to three है, तो ये आपका क्वेश्चन है। चलिए देखिए नेक्स्ट इसको हम कैसे बनाएंगे।
सबसे पहला तो सबको एक साइड कर लेंगे, one by x minus one by x minus two और माइनस आपका three is equals to zero. ये आपका x into x minus two LCM, x x cancel, ऊपर में एक्स माइनस टू, फिर यहाँ minus x minus two x minus, तो ये एक्स और आपका ये पूरा जब मल्टीप्लाई होगा इससे तो देखिए ये पूरा कुछ नहीं तो वन, तो यहाँ पूरा का मल्टीप्लाई जब करेंगे हम तो ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा टू एक्स, तो एक्स स्क्वायर में मल्टीप्लाई होगा माइनस थ्री से तो ये क्या हो जाएगा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि माइनस थ्री और यहाँ एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये डायरेक्ट हम सीधे इसके जगह पर लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर और माइनस टू एक्स, तो डायरेक्ट हम इसके जगह पर ये यूज कर रहे हैं एक्स स्क्वायर में माइनस थ्री से तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, और फिर यहाँ माइनस माइनस आपका क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा और थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा और एक्स है तो एक्स हो गया, तो ये डायरेक्ट इसके जगह पर हम यूज किए हैं। अब देखिए यहाँ पे एक्स प्लस में एक्स माइनस में कैंसिल हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ is equals to zero है तो ये पूरा पार्ट क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो ये पूरा नीचे का वैल्यू जो हो जाएगा वो थ्री हो जीरो हो जाएगा। अब देखिए यहाँ माइनस थ्री एक्स स्क्वायर है प्लस सिक्स एक्स है और आपका माइनस टू है is equals to zero. अब देखिए ऐसा कंडीशन जब हो ना कि माइनस ए एक्स स्क्वायर जो होगा वो क्या होगा आपका निगेटिव होगा, तो निगेटिव जब होगा वैसे कंडीशन में आपको क्या करना है कि माइनस को कॉमन ले लेना है। माइनस यहाँ पे कॉमन ले लीजिएगा तो बेटर होगा आपका, माइनस कॉमन लीजिएगा तो माइनस कॉमन लेने के बाद हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर और प्लस जो प्लस में है वो माइनस में, जो माइनस है प्लस, ये माइनस था ये प्लस हो गया, ये प्लस है तो ये माइनस सिक्स एक्स हो गया, ये माइनस टू है तो ये plus two is equals to zero bracket बंद, ये माइनस वन है बराबर के कुछ नहीं का मतलब ये माइनस वन उस साइड जाएगा तो सीधे वैल्यू जीरो, यानी कि इसका कोई वैल्यू नहीं है, यानी कि सीधे हम three x square minus six x plus two का वैल्यू जीरो, और इसका अब हम वैल्यू क्या करेंगे यहाँ से आप फाइंड कर लेंगे जो कि आपको बेसिक में बताया गया है, तो सिर्फ इसको तोड़ के बता दिया गया है, यहाँ से आप वैल्यू खुद से निकाल सकते हैं क्योंकि ये बेसिक है। अगर डी का वैल्यू अगर लेस देन जीरो आता है, ठीक है ना, तो वैसे कंडीशन में उसका नो रियल रूट्स, कोई भी वैल्यू नहीं निकलेगा, इस चीज को ध्यान में रखना है। अब हम देखेंगे आपका 11 नंबर जो कि एक अच्छा क्वेश्चन है। चलिए 11 नंबर देखेंगे, उससे पहले हम इसको इरेज कर लेते हैं क्योंकि ब्लैक बोर्ड भर चुका है। तो चलिए तो चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं आपका 11 नंबर। 11 नंबर में क्या कह रहा है, लिखा हुआ है m by n x x square और प्लस एन बाई एम और is equals to one minus two x. देखिए इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ जो x वाला पार्ट है तो x वाले को एक साथ कर देंगे और ये वन जो है इसको n by M के साथ कर देंगे, ठीक है, क्योंकि x तो हमको चाहिए ना, x square plus b x, तो एक्स स्क्वायर तो ये मेरा हो जाएगा, ये मेरा बी एक्स का काम करेगा तो ये बी एक्स हो जाएगा, तो m by N और ये एक्स स्क्वायर और माइनस टू एक्स इधर आएगा तो प्लस टू एक्स और यहाँ पर प्लस एन बाई एम और माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, इज इक्वल्स टू जीरो। अब देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहला स्टेप में हम दो टाइप से कर सकते हैं। सबसे पहला तो नीचे जो है सारे का हम क्या करेंगे, एलसीएम निकाल लेंगे। तो एन और एम का एलसीएम क्या हो जाएगा, एम एन, यहाँ कुछ नहीं तो यहाँ भी वन, तो एम और एन का एलसीएम जो होगा वो क्या होगा आपका, वन होगा। तो चलिए देखिए एन और एम, तो एन एन कैंसिल, एम में एम से तो एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर और प्लस यहाँ पर वन से एम एन में तो टू एम एन एक्स हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर प्लस लिखा हुआ है, plus N M M cancel, तो एन में एन से तो एन स्क्वायर और माइनस वन लिखा हुआ है तो वन से आपका क्या होगा, ये सीधे पूरा का पूरा एम एन आ जाएगा, is equals to zero. Next देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे कि अब ये हम इसको सिंपली एम एन जब यहाँ मल्टीप्लाई होगा तो जीरो हो जाएगा, तो एक्चुअल मिला क्या हमको एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर और plus two M N X और plus N square minus M N, ठीक है। ये पूरा पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अब यहाँ पर हमको डी भी मिल गया, तो डी बराबर B square minus four A C, तो डी बराबर बी स्क्वायर, तो अब यहाँ से अब डी निकालना है तो डी निकाल लो, डी निकालेंगे तो बी स्क्वायर, तो बी मेरा कौन सा पार्ट है ये, तो बी स्क्वायर यानी कि टू एम एन का whole square B square minus four, तो फोर फार्मूला से ए हो गया, तो ए के जगह पर कौन है आपका एम स्क्वायर, तो एम स्क्वायर और इंटू सी, सी के जगह पर क्या है आपका पूरा N square minus M N, ये पूरा हो गया, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे हम यहाँ पे इज इक्वल्स टू, अब इसको हम बनाएंगे, सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन मिटा देते हैं। चलिए देखिए अब यहाँ पे टू एम एन का होल स्क्वायर करेंगे तो four M square N square हो जाएगा और बगल में यहाँ माइनस है तो माइनस। अब देखो फोर एम स्क्वायर से एन स्क्वायर से करेंगे तो four M square N square, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस, तो फोर क्या हो जाएगा आपका माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, four M square, M square है यहाँ एक एम है तो एम पर कितना पावर हो जाएगा, तीन पावर हो जाएगा, और एम स्क्वायर में एम से तो तीन पावर हो गया और एन जो है वो लगा हुआ रह गया। अब देखो four M square N square plus में, four M square N square minus में, ठीक है, तो दोनों आपका कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका फोर एम क्यूब एन, ठीक है, तो ये आपका डी का वैल्यू निकल गया। अब यहां से हम क्या करेंगे, अल्फा निकाल लेंगे, तो अल्फा अगर निकालना है एक तो क्या हो जाएगा आपका माइनस बी, तो माइनस बी तो यहां पर माइनस टू एम एन हो जाएगा और प्लस माइनस तो प्लस एक बार करेंगे तो प्लस रूट डी, तो रूट डी का वैल्यू क्या निकला है तो प्लस रूट ये हो जाएगा आपका फोर एम क्यूब एन, ठीक है, डिवाइडेड बाई टू ए, तो टू हो गया और ए का वैल्यू क्या है आपका एम स्क्वायर, तो एम स्क्वायर हो गया, ठीक है, क्योंकि फॉर्म तो यही है ना। तो यहां से अब देखो क्या करेंगे हम यहाँ पे कि माइनस टू एम एन और प्लस, देखिए फोर का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो निकल जाएगा टू, ठीक है, एम क्यूब है तो इसका भी एम निकलेगा, तो टू एम बाहर आ जाएगा और अंदर में रूट में बचा रह जाएगा तुम्हारा आपका कौन सा, तो यहाँ पर बचा रह जाएगा आपका एक ठो एम बचेगा और एक ठो एन बचेगा, divided by two m square. अब यहाँ पर देखो इसको सिंप्लीफाई देखिए करेंगे हम तो ये क्या हो जाएगा, टू एम यहाँ भी है, टू एम यहाँ भी है, तो आप माइनस टू एम भी चाहिएगा तो कॉमन ले सकते हैं, ठीक है ना, या खाली टू एम अगर कॉमन लेते हैं तो टू एम भी ले सकते हैं। तो टू एम अगर कॉमन लेते हैं तो यहाँ पर देखिए ऊपर में क्या बचेगा, माइनस एन और प्लस आपका क्या बचेगा, रूट एम एन, ठीक है, और divided by two m square. तो यहाँ देखिए टू से टू कैंसिल, एक एम से एम कैंसिल, तो बचा क्या आपका माइनस एन और प्लस रूट एम एन और डिवाइडेड बाई आपका एम। तो ये हो गया आपका एक्स का फर्स्ट वैल्यू हो गया, जो फर्स्ट जीरो हो गया। नेक्स्ट हम बात करेंगे बीटा, तो बीटा भी हम निकाल लेंगे, तो माइनस बी और प्लस माइनस, तो यहाँ माइनस हो जाएगा, root four m square n हो जाएगा, डिवाइडेड बाई एम स्क्वायर नहीं है यहाँ एम क्यूब है, divided by two m square. अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम, माइनस बी है, ठीक है, माइनस बी के जगह पर ये लिखेंगे ना, वैल्यू लिखेंगे माइनस टू एम एन, चलिए ये गलती से लिख दिए थे आपका, माइनस टू एम एन होगा, ठीक है ना, प्लस वाला निकालिए माइनस वाला, तो माइनस टू एम एन और यहाँ पर जो आएगा वैल्यू माइनस टू एम बाहर आएगा, अंदर में बचेगा रूट एम एन, तो ये हो गया divided by two m square. यहाँ भी होगा, यहाँ भी हम माइनस टू एम कॉमन ले लेंगे इस बार, ठीक है ना, तो माइनस टू एम लीजिएगा तो डिवाइड यहाँ अंदर में क्या बचेगा एन और प्लस आपका रूट अंडर एम एन ये बचेगा, और डिवाइडेड बाई आपका क्या हो जाएगा टू एम स्क्वायर, ठीक है। तो एम से एम कैंसिल, टू से टू कैंसिल, यानी कि माइनस इंटू ब्रैकेट में n plus root m n, ये हो गया आपका दूसरा आंसर। तो ये आपका दोनों रूट्स निकल गया, तो ये भी कैंसिल हो गया। अब हम बात करेंगे ट्वेल्व नंबर, देखिए नेक्स्ट ट्वेल्व नंबर, ट्वेल्व नंबर में देखिए क्या लिखा हुआ है, ट्वेल्व भी आपका सेम है, थर्टी सिक्स लिखा हुआ है, ए स्क्वायर और माइनस ट्वेल्व ए एक्स और आपका plus a square minus b square. चलिए देखिए इज इक्वल्स टू जीरो. तो यहां पर हम क्या करेंगे, चलिए ध्यान दीजिए, सबसे पहला तो डी निकालेंगे, डी बराबर b square minus four a c, तो बी का वैल्यू क्या है आपका माइनस ट्वेल्व ए, तो ये हो गया आपका स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट आपका हो जाएगा माइनस फोर ए सी, ए के जगह पर थर्टी सिक्स, सी के जगह पर आपका क्या हो जाएगा a square minus b square. चलिए नेक्स्ट देखिए, ट्वेल्व का स्क्वायर करेंगे तो ट्वेल्व ट्वेल्व या क्या हो जाएगा आपका वन फोर्टी फोर ए है तो ए स्क्वायर, यानी one forty four a square minus thirty six में फोर से करिएगा तो वन फोर्टी फोर, हम वन फोर्टी फोर माइनस में तो one forty four a square और सेम चीज यहाँ प्लस में वन फोर्टी फोर बी स्क्वायर हो जाएगा, ये ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर one forty four b square आपका ये बचेगा, ठीक है। अब हम देखिए यहाँ से अल्फा निकालेंगे तो माइनस बी, तो माइनस बी तो माइनस फॉर्मूला से माइनस ट्वेल्व ए और प्लस बी तो root under one four four A square आपका बी स्क्वायर है, तो बी स्क्वायर कर दीजिए, रूट ओवर है, divided by two into A का वैल्यू थर्टी सिक्स, तो ये हो जाएगा माइनस में है ना, अंदर माइनस ट्वेल्व है माइनस में, तो ये माइनस और ये माइनस यहाँ मिलकर प्लस यानी कि ट्वेल्व ए और प्लस आपका कितना हो जाएगा twelve B divided by two into thirty six. अब देखिए ट्वेल्व ऊपर नीचे दोनों, तो ए प्लस बी और नीचे में टू इंटू थर्टी सिक्स, तो ये ट्वेल्व से कितना बार में थ्री बार में कट जाएगा, तो यानी A plus B divided by six, तो ये आपका आंसर हो गया। इसी प्रकार से आप बीटा खुद से निकाल लीजिए, अल्फा आपको बता दिया गया, इतना सारा आंसर है, खुद से जब तक निकालिएगा तब तक नहीं आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं आपका थर्टीन नंबर। थर्टीन में क्या कह रहा है आपका, X square minus A X minus four B square minus A square is equals to zero. चलिए यहाँ डी निकालते हैं, बी स्क्वायर तो डायरेक्ट बी स्क्वायर लिखते हैं, यहाँ minus A two A X है, ठीक है, माइनस, क्वेश्चन ध्यान से लिखिएगा, थोड़ा सा भी गलती होगा तो गलत हो जाता है, कितना बार गलती हो जाता है हमसे भी। माइनस टू ए है, ठीक है ना, तो माइनस टू ए का होल स्क्वायर करेंगे तो ये बी के जगह पर स्क्वायर और माइनस फोर ए बी, तो ए के जगह पर वन और बी के जगह पर तो वन का मतलब तो ये माइनस है ना, तो माइनस में है, तो माइनस हो जाएगा आपका क्या, ये फोर बी स्क्वायर, ये माइनस तो फॉर्मूला से आपका ब्रैकेट से, ठीक है ना, ये माइनस दे दिए, ठीक है ना, ये और ये हो जाएगा आपका फोर बी स्क्वायर और माइनस ए स्क्वायर। चलिए देखिए अब हम क्या करेंगे कि ये माइनस करेंगे तो ये फोर ए स्क्वायर, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ठीक है, पहले से फोर तो फोर फोर जा आपका क्या हो जाएगा सिक्सटीन हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, किस चीज में प्लस में सिक्सटीन बी स्क्वायर, फिर फोर में ए से करेंगे तो फोर ए स्क्वायर प्लस में फोर ए स्क्वायर, तो ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए एक चीज, ठीक है ना, ये two A plus two B का अगर होल स्क्वायर करते हैं, ठीक है ना, टू ए यहाँ पर एक फोर से किए थे तो ये क्या हुआ था फोर में फोर से, तो ये फोर फोर जा sixteen minus minus plus B square minus minus plus four में ए से तो फोर ए स्क्वायर, ठीक है। एक चीज ध्यान में रखना है, यहाँ एक चीज देख रहे हैं, अगर इसको हम लिखते हैं ये two A plus two B का अगर होल स्क्वायर लिखते हैं तो क्या होगा, या दोनों ए स्क्वायर है तो फोर फोर कितना हो जाएगा एट ए स्क्वायर और प्लस सिक्सटीन बी स्क्वायर, तो यहाँ पर एट क्या कर लेंगे कॉमन, तो ए स्क्वायर और प्लस टू बी स्क्वायर, ये क्या होगा आपका बचेगा इन ब्रैकेट। अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर देखिए इसमें हम अब अल्फा निकालेंगे, ठीक है ना। अल्फा निकालेंगे तो अल्फा में क्या होगा आपका माइनस बी, तो माइनस टू ए है तो माइनस टू ए, तो माइनस तो फार्मूला से और माइनस टू ए और प्लस रूट डी, तो डी का वैल्यू एट और इंटू ए स्क्वायर और प्लस टू बी स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाएगा। अब देखिए एक चीज ध्यान में रखना है यहाँ पे कि हम बनाते वक्त क्या करेंगे कि माइनस माइनस नीचे में आपका टू ए, तो टू ए, ए का वैल्यू क्या है आपका कुछ नहीं तो वन, तो इंटू वन। अब देखिए यहाँ पर minus minus plus two A हो जाएगा और प्लस यहाँ एट लिखा हुआ है तो एट को हम फोर इंटू टू लिखेंगे, टू रूट के बाहर आ जाएगा और अंदर में क्या बचेगा आपका two into A square plus two B square, यही आपका क्या होगा बचेगा इसका root over divided by two. तो देख रहे हैं टू हम क्या करेंगे कॉमन ले लेंगे तो बचेगा ए प्लस आपका root under two A square plus bracket में प्लस टू बी स्क्वायर का रूट ओवर ये आपका ब्रैकेट बंद कर देंगे और डिवाइडेड बाई आपका क्या होगा टू टू कैंसिल, तो यही आपका आंसर हो गया A plus root under two A square plus two B square. अब इसके बाद नेक्स्ट हम बीटा निकाल लेंगे, तो वो भी आप खुद से निकाल लीजिएगा। एक आपको बता दिया गया है, एक आप खुद से बीटा कम से कम वैल्यू निकाले, जब तक खुद से नहीं निकालिएगा तब तक आंसर नहीं आएगा। नेक्स्ट देखिए फोर्टीन नंबर लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि ये कैसे बनेगा। चलिए नेक्स्ट हम फोर्टीन नंबर देख लेते हैं, लास्ट आपका है, ठीक है। फोर्टीन नंबर में क्या कह रहा है, X square minus A X two X, अभी यही क्वेश्चन बताए थे क्या शायद लगता है, प्लस नहीं कुछ चेंज था शायद लास्ट में, A square minus B square is equals to zero, ठीक है। तो चलिए ध्यान दीजिए, कभी कभी होता है क्वेश्चन बाय मिस्टेक कुछ यहाँ से लिखने में गलती उलती हो जाता है, तो वहां पे जिस टाइप का क्वेश्चन लेके बनाया गया है उसी क्वेश्चन पे आप समझिए कि आपको क्वेश्चन चेंज है। कभी कभी होता है इनकेस बताते वक्त आपका गलती लिखा जाता है, कभी कभी आंसर में प्रॉब्लम होता है, तो उससे आपको घबराना नहीं है, आप खुद से भी बनाइए, खुद से भी करिए। चलिए देखिए डी का वैल्यू यहाँ पे निकाल लेते हैं। जैसे इसी क्वेश्चन में लग रहा है कि इससे पहले वाला शायद हम यही बताए हैं, लेकिन पता नहीं, मे भी हो सकता है। चलिए देखिए डी का वैल्यू तो माइनस टू ए का होल स्क्वायर कर देंगे, माइनस फोर ए सी, तो ए का वैल्यू वन, तो A square minus B square C हो गया, प्लस में है तो ठीक है प्लस में लिख दिए। अब देखिए ये फोर ए स्क्वायर हो जाएगा, माइनस फोर में ए से करेंगे तो ये भी फोर ए स्क्वायर और प्लस फोर बी स्क्वायर, ये देखिए four A square four A square cancel, तो फोर बी स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब देखिए अल्फा का वैल्यू निकालेंगे माइनस बी, तो माइनस बी की जगह पर क्या होगा माइनस टू ए हो जाएगा और प्लस रूट डी तो फोर बी स्क्वायर हो जाएगा, डिवाइडेड बाई टू ए, तो ए की जगह पर कुछ नहीं तो वन। अब ये देखिए minus minus plus टू है तो टू से क्या हो जाएगा आपका फोर ए हो जाएगा, ये प्लस टू ए, सिर्फ two a minus minus plus, तो ये टू ए और ये क्या हो जाएगा two b divided by two, यहाँ टू कॉमन ले लेंगे तो ए प्लस बी और डिवाइडेड बाई आपका टू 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 कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा आपका ए प्लस बी। सेम आप बीटा भी आप ऐसे ही खुद से चाहिएगा तो निकाल लीजिएगा, आपको निकाल लेना चाहिए क्योंकि बार बार एक ही क्वेश्चंस को आप खुद से बनाएगा तो बेटर होगा। माइनस फिर से ये टू ए और प्लस आपका ये एक बार प्लस निकाले हैं तो एक बार माइनस निकाल दो रूट डी, तो four b square divided by two, a का वैल्यू कुछ नहीं है वन है, तो यहाँ पर टू ए हो जाएगा माइनस टू बी और डिवाइडेड बाई आपका टू। फिर यहाँ देखो टू कॉमन लेंगे तो आपका ए माइनस बी बचेगा डिवाइडेड बाई नीचे में टू, तो आपका ए माइनस बी हो गया। तो देखिए इतना क्वेश्चंस आपको बता दिया गया है। अब इतना क्वेश्चन से आप अगर प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपको नेचर भी बताया गया है, नेचर भी हम बेसिक में बता चुके हैं शुरू में, ठीक है। आवाज़ थोड़ा सा मेरा कुछ प्रॉब्लम हो गया है, ठीक है ना, इसी वजह से हम वीडियो बना के तो आपको बहुत पहले से ही रखे हुए, लेकिन आवाज़ सही से नहीं आने के कारण हम आगे बना नहीं रहे थे। तीन चार क्वेश्चन ये बचा हुआ था जिसके कारण, लेकिन अभी कुछ कुछ ठीक हुआ है तो इसीलिए आपको डाल दिए क्योंकि ढेर दिन से वीडियो आपको डाला नहीं गया है। इसके बाद हम नेक्स्ट आएंगे आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पे, ठीक है। अब हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री सीखेंगे क्योंकि वो भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके पास टाइम अब बिल्कुल नहीं है टेंथ वालों के लिए तो खास करके, क्योंकि आने वाला समय अब जो है आपके लिए एग्जाम जो है जल्दी और ज़्यादा आगामी नज़दीक आते जा रहा है, तो आपका काम है फोकस करना, ठीक है। प्रैक्टिस करते रहिए, आपको डाला गया है वीडियो और भी जो चीज़ है बचा हुआ है सारे चीज़ का आपको वीडियो एक एक करके डाला जाएगा, तो आप वहाँ पे ध्यान से सीखें। थोड़ा सा आवाज़ प्रॉब्लम, वॉइस प्रॉब्लम के कारण आपका इन दिस रीजन हम क्या कर रहे थे, आपको वीडियो नहीं बना पा रहे थे, लेकिन फिर से हम ट्राई करेंगे, आपका कुछ आया है अब आवाज़, तो इसलिए वहाँ पे फिर आपको बताया जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छे से देखते रहें। आने वाले एग्जाम के लिए आपको बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा क्योंकि आपको बहुत अच्छे तरीके से हर चीज़ आपको बताया गया है। पहले बेसिक देख लीजिए, बेसिक अगर नहीं देखे हैं तो फिर इसको देखिएगा तो आपको प्रॉब्लम्स हो सकता है। तो सबसे पहला काम बेसिक देखें और अच्छे से उसको सीखें, ठीक है। तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं, तब तक के लिए फिर आगे आप पढ़ते रहिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.